हेलो एवरीवन तो अपन द एट फोर वे पढ़ रहे थे मतलब एट फोल्ड वे पढ़ रहे थे, अष्टतई तरीका। ठीक है? तो अपन ने कहाँ तक कर लिया था? मैसोन का कर लिया था। मैसोन का सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है? आज बेरियन का करते हैं। तो बेरियन में भी सेम है। पार्टिकल देखते हैं कौन कौन से? पार्टिकल वही है। कौन कौन से इसमें? न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, sigma minus, sigma zero, sigma plus, और एक है जो सिंगल पार्टिकल कौन सा वो? आ, शायद लैम्डा नोट हाँ लैम्डा नोट ठीक है? और और क्या है? कैस्केड माइनस और कैस्केड ज़ीरो ठीक है? इसमें देखते हैं देखते क्या करते हैं। अभी समझाती हूँ अष्टतई तरीका। एट फोल्ड वे में पाया जाता है ये। ठीक है? यहाँ क्या होता है? न्यूट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है, सिग्मा, ये फिक्स है इनकी जगह, चेंज मत कर देना कभी इधर कभी इधर। ये भाई हाइपर चार्ज को शो करता है। यहाँ सिग्मा ज़ीरो, दोनों पार्टिकल है यहाँ, और ज़ीरो, ठीक है? लैम्डा नोट, ये सिग्मा प्लस, या कैस्केड ज़ीरो, या कैस्केड माइनस, ठीक है? तो देखते हैं, वही सेम स्ट्रेंजनेस जो ऊपर ऊपर पार्टिकल है, ध्यान समझना, जो ये दोनों पार्टिकल स्ट्रेंजनेस एस बराबर ज़ीरो होगी। इन सभी के लिए जो चार पार्टिकल है इस लाइन में, ये लाइन को शो कर रहा है पूरी को, ये लाइन को शो कर रहा है माइनस वन, ठीक है, और इस लाइन के लिए माइनस टू। समझ में आ गया स्ट्रेंजनेस? और देखते क्या क्या है वो भी देख लेना। स्ट्रेंजनेस देखेंगे, वाई देखेंगे हाइपर चार्ज, और I three देखेंगे आइसो स्पिन का थर्ड कंपोनेंट, और क्या देखते हैं चार्ज, ओके आवेश। तो पार्टिकल हो गए और स्ट्रेंजनेस देख लिया अपन ने। हाइपर चार्ज देखते हैं अब। हाइपर चार्ज में क्या होता है, यहाँ वाई बराबर प्लस वन होता है, यहाँ वाई बराबर माइनस वन होता है, यहाँ वाई बराबर ज़ीरो होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है सीधा सा, जो इस लाइन पे है ये सेम स्ट्रेंजनेस की तरह है, इसका इस लाइन पे है वाई बराबर प्लस वन होता है उसके लिए, जो इस लाइन पे है ज़ीरो होता है, और जिस लाइन पे है माइनस वन होता है, ठीक है। हाइपर चार्ज बिल्कुल क्लियर है। सेम यहाँ भी शो कर सकते हैं इसको, लेकिन यहाँ यहाँ किया बुक में है ना, तो यहाँ शो कर दिया। इस लाइन के लिए वाई बराबर प्लस वन, ज़ीरो और माइनस वन। चार्ज देखते हैं, चार्ज देखना, इसके लिए क्यू बराबर माइनस वन, जो ये बीच में है, इसके लिए मतलब इसमें देखना तिरछी ले रहे हैं लाइन, क्यू बराबर ज़ीरो, और जो इसके लिए है क्यू बराबर प्लस वन। ये चार्ज को शो करता है ये लाइन, ठीक है। अब बचा क्या, आइसोस्पिन, ठीक है, यहाँ माइनस वन बाई टू, यहाँ प्लस वन बाई टू, ये क्या शो करता है देखना, देखना क्या है करते हैं। जो ये लाइन है इसमें ये जो खड़ी वाली लाइन है ये ले रहे हैं, ये लाइन है इसके लिए आई थ्री बराबर माइनस वन, इस लाइन के लिए पूरी के लिए I three बराबर माइनस वन बाई टू, इस लाइन के लिए पूरी के लिए I three बराबर जीरो, ठीक है, इस लाइन के लिए पूरी लाइन के लिए I three बराबर प्लस हाफ, और इस लाइन के लिए माइनस हाफ, माइनस वो सॉरी प्लस वन, मतलब माइनस वन से स्टार्ट होती है प्लस वन तक, तो ये वाली सीधी लाइन लेंगे। तो ये है बेरियन का एट फोल्ड वे। किसी को कोई भी दिक्कत हो तो बता देना। जो ये लाइन ले रहे हैं स्ट्रेंजनेस के लिए सेम हाइपर चार्ज के लिए, और जो तिरछी ले रहे हैं मतलब जो टेढ़ी लाइन है ये स्ट्रेंजनेस और हाइपर चार्ज के लिए, वाई के लिए और एस के लिए। जो टेढ़ी लाइन है, तिरछी लाइन दिख रही है, ये चार्ज के लिए, और जो खड़ी लाइन है वो I three के लिए। ये बिल्कुल दिखा भी दिया कितना कितना होता है। इस तरीके से मतलब हम याद रख सकते हैं इसको, ठीक है। तो हो गए ये टॉपिक कंप्लीट, बेरियन और मेसन के एट फोल्ड वे। तो अब करते हैं क्वार्क मॉडल। पढ़ लिया तो थोड़ा बहुत तो क्वार्क मॉडल में हल्का फुल्का, बाकी करते हैं आगे। कौन कौन से होते हैं अप, डाउन, चार्म, स्ट्रेंज, टॉप और बॉटम। एक चीज ध्यान रखना, एक बार देख तो सारे लेते हैं लेकिन पढ़ना अपन को अप, डाउन और स्ट्रेंज के बारे में। यही तीन कण इंपॉर्टेंट है, इसी के बारे में पढ़ेंगे। पढ़ तो सारे के बारे में पढ़ लेते हैं एक बार। जो इस लाइन में इसके लिए क्यू बराबर प्लस टू बाई थ्री होता है, फिक्स होता है, याद करना। जो इस लाइन में जो भी पार्टिकल है इसके लिए, और इस लाइन में है उसके लिए क्यू बराबर माइनस वन बाई थ्री होता है। बिल्कुल क्लियर। इसके लिए स्ट्रेंजनेस एस बराबर माइनस वन होती है, और बाकी जो सभी क्वार्क हैं उसके लिए एस बराबर जीरो होती है। स्ट्रेंजनेस, ये तो स्ट्रेंज पार्टिकल है, इसके लिए तो स्ट्रेंजनेस होगी, होगी तो क्या होगी, माइनस वन होगी, और बाकी सभी के लिए जीरो होगी, ठीक है। तो देखते हैं अपन तीन पार्टिकल का अपन वो करेंगे, बाकी आवेश तो देख लिया सभी के लिए, ठीक है। और जो बेरियन नंबर होता है, बेरियन नंबर सभी क्वार्क के लिए baryon number plus one by three होता है, ठीक है। और सभी एंटी क्वार्क के लिए, मतलब एंटी क्वार्क क्या होंगे, U bar, D bar, C bar, S bar, T bar और बी बार, उसके लिए baryon number minus one by three होता है, ये भी याद रखना, ठीक है।
ज़रूरी है याद रखना। स्ट्रेंजनेस इसके लिए माइनस वन होती है, बाकी सभी के लिए ज़ीरो होती है। आवेश इन पार्टिकल के लिए प्लस टू बाई थ्री और इनके लिए जो तीन इधर है। ध्यान रखना, ये दोनों मिलकर एक डबलेट बना रहे हैं, ये दोनों मिलकर एक डबलेट बना रहे हैं, ये दोनों मिलकर एक डबलेट बना रहे हैं। तभी तो इनको साथ साथ रखा है, लेकिन काम तो अपने यही आने हैं, तीन ही, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ हो गए, और सभी पार्टिकल फर्मियोन है तो मतलब इनकी स्पिन हाफ़ होती है। और सभी जो क्वार्क है वो फंडामेंटल पार्टिकल है, एलिमेंट्री पार्टिकल, ठीक है। तो इनके एंटी पार्टिकल भी हो गए और ये पार्टिकल हो गए। इनका आवेश हो गया, क्यू हो गया, कितना होता है, लेकिन पढ़ेंगे अपन यू, डी और एस के बारे में। और ये भी अपन ने पढ़ लिया, जो मैसोन होते हैं वो एक क्वार्क और एंटी क्वार्क से मिलकर बना होता है, क्यू बार से। और जो बेरियन होते हैं उनमें तीन क्वार्क होते हैं, एंटी क्वार्क नहीं होता कुछ भी, ठीक है। तो एक बार अपन सारी चीज लिख सकते हैं। क्वार्क होते हैं, तीन चीजों के लिए मेनली लिखेंगे, अप डाउन एंड स्ट्रेंज, ठीक है। मैं डाउन को बहुत ज़्यादा पी लिखती हूँ, अप की जगह पी लिख देती हूँ डायरेक्ट, तो एक बार कहीं लिख दूँ गलती से तो कर लेना, ठीक है, ठीक है, नोट्स में भी कर लेना अगर हो जाए तो। एंटी जो क्वार्क होता है यू माइनस इसका डी माइन बार माइनस नहीं बार एस बार, ठीक है। इसकी आई देखेंगे तो आई देखते हैं एक बार, आई क्या होता है एक बार देख लेते हैं। अप एंड डाउन मैंने बताई ये डबलेट है, डबलेट के लिए ध्यान करो आई क्या होता था वन बाई टू, तो इनके लिए आई बराबर वन बाई टू। और फिर I three देखिए तो एक के लिए प्लस वन बाई टू होता है और एक के लिए माइनस वन बाई टू। अब कौन से के लिए प्लस वन बाई टू और माइनस अप मतलब अबो, अबो मतलब ज़्यादा वाली प्लस वन बाई टू तो अप के लिए होगा आइसो स्पिन और डाउन के लिए माइनस वन बाई टू, बिल्कुल क्लियर है। और जो तीसरा पार्टिकल है स्ट्रेंज एस, उसके लिए आइसो स्पिन, ये एक तरीके से कुछ नहीं है, सिंगलेट अब तीन पार्टिकल तो यूज ले रहे हैं, ये डबलेट बना रहे हैं, स्ट्रेंज के लिए जीरो होता है, याद रख लेना, ठीक है। आई इसकी देखेंगे तो one by two, one by two और zero, one by two, one by two, I तो प्लस वन बाई टू ही होगी, सेम होगी दोनों के लिए, जो डबलेट है दोनों के लिए सेम होगी, ठीक है। I three देखेंगे, I three देखेंगे तो इसके लिए प्लस वन बाई टू, इसके लिए माइनस वन बाई टू, इसके लिए जीरो, ठीक है। स्ट्रेंजनेस देखेंगे, ओनली स्ट्रेंजनेस पार्टिकल के लिए एस बराबर माइनस वन होता है, बाकी सभी के लिए जीरो जीरो, ठीक है। बेरियन नंबर देखेंगे तो वन बाई थ्री, इसका भी वन बाई थ्री, इसका भी one by three. Anti particle होगा तो minus one by three, minus one by three, minus one by three. Q charge देखते हैं अपन, क्वार्क देख रहे हैं, एंटी क्वार्क नहीं देख रहे, क्वार्क देख रहे हैं। यू के लिए चार्ज क्या होता है, यू के लिए इस साइड का है टू बाई थ्री, डी के लिए इस साइड है, स्ट्रेंज के लिए इस साइड है, तो क्यू बराबर माइनस वन बाई थ्री, तो माइनस वन बाई थ्री और माइनस वन बाई थ्री, ठीक है। अगर एंटी क्वार्क की बात करें तो इनके साइन आइसोस्पिन तो यही रहेगी, सेम सेम ही रहेगी। आई थ्री ये चेंज हो जाएगी, इसका साइन इसके साथ माइनस आ जाएगा और इसके साथ प्लस आ जाएगा। स्ट्रेंजनेस ये प्लस हो जाएगी, ठीक है, माइनस है तो एंटी पार्टिकल के लिए, ठीक है। और इसमें बेरियन नंबर के लिए करेंगे तो एंटी पार्टिकल है उसके लिए तो minus one by three, minus one by three, minus one by three. Charge की बात करेंगे तो एंटी पार्टिकल के लिए ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस, ये प्लस। तो बिल्कुल क्लियर है। Particle and anti particle quark के तीन के लिए पढ़ेंगे, ये याद होनी चाहिए इसके लिए ये क्या होता है या क्या होता है। ये करवा दिया, सिंपल सी है, ठीक है। पार्टिकल और एंटी पार्टिकल के लिए दोनों डिफरेंट होते हैं। अब पता है क्या सीखेंगे? सीखेंगे ये कि इन तीनों के द्वारा अपन मेसोन और बेरियन का निर्माण कैसे करते हैं, मेसोन और बेरियन के द्वारा। इसीलिए तो ये याद होना चाहिए पहले, इसलिए मैंने ये टेबल करवाई है। तो मैं नोट्स में भेज दूँगी, बाकी ये याद कर लेना इनकी बेरियन नंबर और एंटी जो पार्टिकल है उनके लिए भी तीन के, और जो पार्टिकल है उनके लिए भी, ठीक है। तो करते हैं कल, कल देखते हैं कैसे बेरियन बनाता है, कैसे इसका मेसोन बनाता है। Now okay, bye bye.